हेलो दोस्तों, डेली हेल टिप्स में आपका स्वागत करती हूँ अगर आपके लिए वीडियो हेल्पल है तो आप इस वीडियो को लाइप और शेर करें दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे आलू के चिलके के फाइदे यानि की Friends, Health Benefits और Potato Peels वैसे Friends, हर किसी के किशन में सबजियों की टोकरी में एक चीज जो की ज़रूर मौझद होती है वो है आलू, जी हाँ Friends, आप स्वाद और साती सिहत के लिए आलू तो खाते ही होंगे लेकिन क्या आपने कभी आलू का चिलका खाने के बारे में सोचा है Friends, अगर आपने अभी तक नहीं सोचा है तो अब आप सोच लीज़े जी हाँ, क्योंकि जितनी बार भी आपके घर में आलू की सबजी बने आप उसके चिलके को भी कंजियूम करे क्योंकि Friends, आलू के चिलके को आप अलग-अलग तरहां से यूज़ करके आप बहुत सी बीमारियों से सेफ रह सकते हैं और साथी मेडिसन्स के खर्चे को भी बचा सकते हैं So Friends, अगर आप आलू के चिलकों का इस्तेमाल करने के बचाए फेंग देते हैं तो अगली बार चिलकों को फेकने से पहले आज का वीडियो एंग तक जरूर देख लीचे क्योंकि Friends, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम की होगी जी हाँ, क्योंकि आज हम आपको आलू के चिलकों के ऐसे फायरे बिताने चुआ रहे हैं जिसे जाने के बाद आप नेक्स टाइम कभी भी आलू के चिलके को फेंकेंगे नहीं यहां तक कि Friends, आप बिना चिलके के आलू नहीं खाएंगे जी हाँ Friends, और अगर आप वाखे में ऐसा करेंगे तो आप आलू के चिलके का फैदा उठा सकते हैं तो चलिए जानते हैं आलू के चिलके के लाजवाब, हेल्थ और साथे ब्यूटी फायदे और बढ़ाया अपने खुपसूर्ती दोस्तों सब्सक्राइब करें टेली हिल टिप्स को ये बिल्कुल फ्री है और साथे बेला आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि आप देख सके हमारा वीडियो सबसे पहले दोस्तों इसका सबसे पहला फायदा है एनीमिया से बचाने में फायदेमिन है आलू का चिलका ची हाँ अगर आप आइरन की कमी से चूज रहे हैं तो बाकी सब्सक्राइब के साथ आलू के चिलके खाना बहुत ही फायदेमिन रहेगा क्योंकि दोस्तों आलू के चिलके में आइरन की अच्छी खासी मातरा होती है जोसे की एनीमिया होनी का खत्रा कम हो जाता है इसलिए फ्रेंड्स अगर आपको एनीमिया यान की खून की कमी की समस्किया है तो ऐसे में आप आलू को चिलके समेख पका कर खाएं आपको काफी फैदा होगा और साथ याप काफी जियादा हल्ली भी हो जाओगे दोस्तों आलू के चिलके से मिलती है हमारे बौडी को ताकत चीहां आलू के चिलके में भरपूर मातरा में विटामिन B3 पाया जाता है यान की फ्रेंड्स विटामिन B3 हमारे बौडी को ताकत देनी का काम करता है जिससे के आपके बौडी को ताकत मिलती है तो फ्रेंड्स क हमारी डाइट में फाइबर की कुछ मातरा जरूर होनी चाहिए एक और जहां फ्रेंड्स आलू में भरपूर मातरा में फाइबर पैया जाता है वहीं इसके छिलके में भी अच्छी खासी मातरा में फाइबर होते हैं जो कि फ्रेंड्स हमारे डाइजिस्टिफ सिस्टम को भी बूस्ट करने का काम करते हैं इसलिए फ्रेंड्स आप आलू को इसके छिलके के साथ पका कर खाने की आदत डालिए इससे आप काफी ज्यादा हेल्दी हो जाओगी दोस्तों मेटाबॉलिसम के ये भी फाइदेमन है आलू का छिलका जी हाँ इससे मेटाबॉलिसम को बहतर रखने में काफी मदद मिलती हैं तो वहीं इससे हमारे नर्फ जियान के फ्रेंड्स नसों को भी मस्बूती मिलती हैं इसके लावा आलू का छिलका खाने से पाचन क्रि आचाता है दोस्तों पटास्ययम ब्लट प्रेशर को रेगूलेट करता है जिससे के ब्लट प्रेशर हमीशा कंट्रोल में रहता है इसलिए अगर आपको लोगी पी आफे हाई बीपी के पॉल्बलम है तो ऐसे में आप आलू को ऊसके चिलके के साथ खाएं और अपने सहत को बनाए healthy friends आप आलू के छिलके से निखारे अपनी रंगत, जी हाँ friends हल्दी और साती थोड़ा सा पानी मिलाकर paste द्यार कली छे, अब आलू के छिलके को राद बर इस हल्दी के paste में भीगो कर रगती छे friends आप अगली सुभा आलू के छिलके को पेस्ट से बहार निकल कर इससे अपने पूरे चेहरे पर पांच मिनित तक रगड़ी और 20-25 मिनित बाद आप अपना फेस धो लीचे इस तरहां से आपके चेहरे पर काफी ज्यादा निखार आएगा अगर आपको टैनिंग की समस्किया है तो ऐसे में आप बस एक आलू का चिलका लीचे और इससे अपने प्राब्लम वाले एडिया पर रगड़े दस मिनित बाद आप इसे धो लीचे इसके लावा फ्रेंड्स आप चाहे तो टामाटर और साथी आलू के चिलके को मिला का एक पेज बना लीचे और इससे अपने चेहरे पर लगा लीचे इससे भी आपकी टैनिंग दूर होकर आपके स्किन में काफी ज्यादा गलो आएगा जी हाँ फ्रेंड्स इसलिए आप इ से धोली छे फ्रेंड्स इससे आपकी स्किन ओईली नहीं होगी यानि कि फ्रेंड्स आपकी स्किन हल्दी और सौती नॉर्मल स्किन टाइप बन जाएगी फ्रेंड्स आप आलू के चिलके से अपने चेहरे के डाक स्पोर्स को करें खत्म जी हाँ फ्रेंड्स इसके लिए कुछ दिनों तक करते रहने से आपके चेहरे के डार्क स्पोर्ट्स गायब हो जाएंगे और आप काफी ज्यादा खुबसूरत भी दिखेंगी जी हाँ इसलिए फ्रेंड्स आप इस रेमिडी को जुरूर ट्वाय करें फ्रेंड्स आलू का चिलका आपके डार्क सिर्कल्स और साथी चुरिया आयान की व्रिंकल्स को भी करता है कम जी हाँ फ्रेंड्स इसके लिए आप आलू का चिलका लीचे और इसे अपने अंडराई एरिया पर रब करें लेकिन फ्रेंट्स यादा किये आप इसे आंखों के अंदर जानी से बिचाएं और इसे पूरे चेहरे पर अच्छी तरहा से रगड़े थोड़ी देर बाद आप फेस को धोली छे इस तरह से आपके डाक सकल्स और साथे विंकल्स के प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी और साथी फ्रेंट्स आपके चेहरे में काफी ज्यादा ग्लो भी आएगा जिसकी वजाओ से आप काफी ज्यादा ब्यूटिफल दिखेंगी जी हाँ इसलिए फ्रेंट्स आप इस रेमेडी को ज़रूर प्राय कीचे आपको काफी फैदा होगा आज के इस वीडियो में आपने चालिया है आलू के चिलके के हेल्थ और ब्यूटिफल दिखेंगी तो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक और न्यू हेल्थ अपडेट के साथ तब तक के लिए यू टेक गुड केर आफ यरसल्फ बाई